नमस्कार दोस्तों, namaste KYP YouTube channel में आपका स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आप लोग को बताने जा रहे हैं कि medha soft kya hai और इस पर वर्ग वन से लेकर के वर्ग ट्वेल्व तक के बच्चों को पोशाक राशि और छात्रवृत्ति कैसे मिलती है। क्या इसका रिपोर्ट हम खुद देख सकते हैं या इसका फॉर्म हम खुद भर सकते हैं, सारे डिटेल्स इस वीडियो में बताएंगे, तो बने रहिए इस वीडियो में। चलते हैं वीडियो की अगली कड़ी में। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि हम गूगल क्रोम ओपन कर लिए हैं और यहाँ पे हम medhasoft dot B I H dot N I C dot I N type कर लिए हैं। इसके बाद हम इसको सर्च कर दिए हैं। सर्च करने के बाद आपके सामने इस तरीके से medha soft की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जो आपको यहाँ दिखाई देगी medha soft ई लाभार्थी। और नीचे में आप देखेंगे तो यहाँ दिया है student details entry of class one to twelve, यानी कक्षा वन से लेकर के ट्वेल्व तक के छात्रों के लिए जो डिटेल एंट्री होता है यहीं पे होता है। इसके साथ ही इसके बगल में ई कल्याण की वेबसाइट भी दिया हुआ है, उसका लिंक यहाँ दिया हुआ है। जैसे कि आप जानते हैं कि मैट्रिक और इंटर में जो बच्चे पास करते हैं उन सभी को मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत छात्रवृत्ति मिलता है। उस सभी का लिंक यानी ई कल्याण वेबसाइट का लिंक भी यहाँ साइड में दिया हुआ है। अब सवाल ये उठता है कि क्या आप वन क्लास से लेकर के ट्वेल्व क्लास के बच्चों का छात्रवृत्ति या पोशाक राशि प्राप्त करने के लिए खुद से फॉर्म भर सकते हैं? तो नहीं, उनका फॉर्म भरने के लिए स्कूल वाले टीचर ही फॉर्म फिलअप करा सकते हैं, यानी उनका एंट्री करा सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं जो प्राइमरी स्कूल है, मिडिल स्कूल है या हाई स्कूल है, उन सभी के पास एक डाइस कोड मिला होता है, उनके पास एक पिन होता है और उनका एक मोबाइल नंबर होता है यानी पासवर्ड होता है। इस तरीके से उनके पास लॉगिन आईडी और पासवर्ड होता है। वे लॉगिन आईडी और पासवर्ड जिनको देंगे वे उस आईडी पासवर्ड से लॉगिन हो करके वहाँ के बच्चों का डाटा एंट्री करेंगे, यानी नाम एंट्री करेंगे। उसके बाद ही उस स्कूल के सारे स्टूडेंट्स का पोशाक राशि हो या छात्रवृत्ति राशि हो, डायरेक्ट उनके अकाउंट्स में चला जाएगा। इस तरह से medha soft के माध्यम से ही जितने भी बच्चे हैं वन क्लास से लेकर के ट्वेल्व क्लास तक के, उन सभी को छात्रवृत्ति या पोशाक राशि इसी के माध्यम से मिलता है। यानी जैसे बच्चों को आप एडमिशन कराते हैं स्कूल में, उसी तरीके से इस medha soft पे उनका डाटा एंट्री होता है, यानी उनका एडमिशन होता है और क्लास बाई क्लास उनका पैसा उनके खाते में डायरेक्ट चला जाता है। अगर किसी कारणवश किसी बच्चे का पैसा उनके अकाउंट में नहीं जाता है तो कारण ये होता है कि या तो उनके अकाउंट्स नंबर गलत होते हैं, या आईएफएससी कोड गलत होते हैं, या उनका अकाउंट्स होल्डर का नाम गलत होता है, जिसकी वजह से उनका पैसा उनके खाते में नहीं जाता है। तो इस स्थिति में क्या करें कि अपना सही अकाउंट का फोटो कॉपी ले जा करके उस अपने स्कूल के हेडमास्टर को दे, तब फिर से आपका एंट्री होगा और आपका पैसा आपके अकाउंट्स में चला जाएगा। इस तरह से मुझे आशा है कि आप इस वीडियो के माध्यम से समझ गए होंगे कि medha soft kya hai और इस पे क्लास वन से लेकर के ट्वेल्व तक के सारे बच्चों को छात्रवृत्ति या पोशाक राशि कैसे मिलती है। सो गाइस, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।